सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS कक्षा 12 में जो Hindi विषय है, जो अभी नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उसका चैप्टर नंबर 16 रीढ़ की हड्डी, जो कि हमने पिछले वीडियो में मूल पाठ पढ़ लिया था। अब इससे संबंधित जो इस पाठ को विस्तार से समझाया गया है, जिसमें चरित्र चित्रण है, कथा वस्तु है, वो हम इस वीडियो के अंतर्गत देखेंगे। तो अगर किसी ने जो पिछला वीडियो नहीं देखा है, इसके मूल पाठ को नहीं पढ़ा है, तो वो उस वीडियो को देखे ताकि उसको ये एकांकी अच्छे से समझ में आ जाए। तो हमने इस चैप्टर को, ये जो इसका मूल पाठ है वो हमने पढ़ लिया था, तो इसको मैंने आपको पढ़ा दिया था। अब हम इसकी देखेंगे, ये प्रश्न भी हमने कर लिए थे, ठीक है। अब हम यहाँ से इसको पढ़ेंगे, आइए समझे। तो जिसने वो वीडियो नहीं देखा उसको देखिए आप। तो यह एकांकी सामाजिक व्यवस्था की कुछ रूढ़ियों और गलत परंपराओं को हमारे सामने लाती है। विवाह भारतीय समाज व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण अंग है। हमारे समाज में विवाह दो व्यक्तियों में अधिक दो परिवारों का सामाजिक बंधन होते हैं। तो दो व्यक्तियों से तो ज़्यादा दो परिवार के बीच में वो सामाजिक बंधन होता है विवाह। वस्तुतः विवाह स्त्री और पुरुष के बीच के सर्वाधिक घनिष्ठ संबंधों में से एक है, जिनमें जिसमें साथ साथ चलते हुए जीवन यापन पूरी करते हैं। इसलिए विवाह में लड़के लड़की की रुचि अभिरुचि का ध्यान रखना और समझदारी का होना जरूरी है। दरअसल आज भी समाज कहीं कहीं के इतना कठोर है कि वह लड़की की भावनाओं की अनदेखी कर उसका रूप रंग देखकर चालाक बुलवा कर विवाह के लिए उसका चयन करता है। बार बार प्रश्न पूछकर यह भी जानना चाहता है कि घरेलू कामकाज में कितनी दक्ष है। इस एकांकी में समाज की इसी समस्या को प्रस्तुत किया गया है। इसमें लड़की विवाह की परंपराओं और पुरुष प्रधान मानसिकता पर सवाल खड़े करती है। सवाल पूछने का उसका तरीका और सहसा साहस सभी को असहज कर देता है। यानी सवाल पूछने का जो तरीका है है ना, और उसका जो साहस है वो सभी को असहज कर देता है। लड़की का जवाब देना प्राय अशिष्टता का सूचक माना जाता है कि लड़की अगर सामने जवाब देती है तो अशिष्ट माना जाता है, बुरा माना जाता है। उमा के प्रश्न और तर्क से गोपाल प्रसाद और शंकर तिलमिला जाते हैं, ये उन्हें उनकी बेइज्जती लगती है। एकांकी पढ़ने का तरीका कविता कहानी पढ़ने से भिन्न होता है। कविता कहानी में केवल शब्द माध्यम होते हैं जिसके द्वारा लेखक अपनी बात कहता है, जबकि एकांकी दृश्य विधा है। दृश्य विधा यानी एक देखने वाला होता है, एक नाटक होता है, देखने के लिए होता है, दृश्य विधा होती है। मंचन और अभिनय को ध्यान में रखकर इसे लिखा जाता है। मंचन यानी उसको मंच पर एकांकी द्वारा इस नाटक को प्रस्तुत किया जाता है, तो मंच पर प्रस्तुत किया जाता है, एक नाटक होता है और उसमें अभिनय होते हैं, उसमें जो कला दिखाई जाती है, अभिनय किया जाता है। दृश्य वह विधा है जिसमें देखना महत्वपूर्ण होता है। दृश्य क्या होता है, उसमें हम देखते हैं, वह विधा है, वह तरीका जिसमें देखना महत्वपूर्ण होता है, जैसे नाटक, फिल्म, टेलीविज़न आदि। तो हम फिल्म देखते हैं, टेलीविज़न देखते हैं। टेलीविज़न में कई तरह के, है ना, जिस तरह के सीरियल देखते हैं, तो उसमें आपस में कलाकार जो होते हैं, पात्र जो होते हैं, वो आपस में क्या करते हैं, संवादों के माध्यम से अपने अपने अभिनय करते हैं। रंग संकेत, एकांकी के संवादों दृश्यों के आरंभ से पहले कोष्टक में दिए गए निर्देश जैसे झुककर बैठता है, मामूली मामूली तरह से सजा कमरा आदि, ये एकांकी और नाटक के मंचन या अभिनय में सहायक होते हैं। एकांकी नाटक का एक भेद है, इसमें केवल एक ही अंक होता है। हम देखते हैं कि रीढ़ की हड्डी का सारा कार्य व व्यापार घटित होने वाली घटना रामस्वरूप की बैठक में ही घटित होती है। तो देखो एकांकी में क्या होता है, देखो नाटक में तो क्या होता है अलग अलग दृश्य आपको दिखेंगे, है ना, जबकि एकांकी में क्या होता है कि एक ही जगह पर वो सारा अभिनय किया जाता है। तो इसमें भी इस यह नाटक का ही एक अंग होता है एकांकी। तो इस एकांकी के अंदर भी रामस्वरूप के जो बैठक का कमरा है उसी में वो सारी घटनाएं होती है, सारी अभिनय वहाँ पर ही किया जाता है। आइए एकांकी के तत्वों के आधार पर इस पाठ को समझते हैं। कथा वस्तु, कथा वस्तु मतलब कि ये स्टोरी कैसे ली गई है। रीढ़ की हड्डी एक सामाजिक एकांकी है। इसमें लड़की के विवाह को लेकर लड़की और उसके परिवार के सामने आने वाली समस्याओं का चित्रण है। इसमें मध्यम वर्गीय परिवार की एक पढ़ी लिखी लड़की के सामने आने वाली चुनौतियों का मर्मस्पर्शी चित्र खींचा गया है। आइए इस एकांकी की कथा को संक्षेप में समझते हैं। रामस्वरूप अपनी बेटी उमा के विवाह के लिए चिंतित और प्रयासरत है। लड़की वाले लड़की को कई बार देख चुके हैं, लेकिन विवाह निश्चित नहीं हो पाया है। इस क्रम में गोपाल प्रसाद अपने पुत्र शंकर के साथ उमा को देखने आने वाले हैं। देखो लड़के वाले कई बार इनके घर पे भी आया है, लेकिन वो तय नहीं हो पाया रिश्ता। तो अब एक नया रिश्ता आया है, वो है गोपाल प्रसाद अपने शंकर को, अपने पुत्र शंकर को लेके आते हैं। एकांकी का आरंभ में रामस्वरूप के घर उसी के लिए तैयारी चल रही है। बैठक को ठीक ठाक किया जा रहा है, नाश्ते की व्यवस्था की जा रही है। गोपाल प्रसाद और शंकर के आने पर उमा को तैयार होकर सामने बुलाया जाता है। लड़के वाले के देखने के ढंग, उसके सवालों और उमा की उच्च शिक्षा पर उनके व्यवहार से आहत होकर उमा प्रतिरोध करती है, यानी कि उसका विरोध करती है। एकांकी उसकी व्यवस्था, क्रोध और आक्रोश के साथ समाप्त होती है। कथानक का विस्तार चरित्र और घटनाओं के माध्यम से किया गया है। एकांकी के अंत में गोपाल प्रसाद और शंकर का जाना और रतन का मक्खन लेकर पहुंचना केवल संयोग ही नहीं, एक नाटकीय कौशल है जो एक और अपूर्णता तो दूसरी ओर पूर्णता को दर्शाता है। प्रश्न पहला है, इस एकांकी से संबंधित विषय नहीं है। विवाह उपरांत स्त्री पुरुष का झगड़ा, समाज का स्त्रियों के प्रति दृष्टिकोण, लड़की का विवाह निश्चित होने में रुकावटें, पुरुषवादी समाज में महिलाओं की स्थिति। तो इसमें आपसे पूछा कि संबंधित नहीं है, तो ये है विवाह उपरांत स्त्री पुरुष का झगड़ा, तो विवाह उपरांत का नहीं है, तो विवाह से पहले की बातचीत इसमें की गई है, तो ये इसका आंसर है। प्रश्न दो है, उमा गाते गाते अचानक क्यों रुक जाती है? क्योंकि क वह भूल जान वह गाना भूल जाती है, वह अब और नहीं गाना चाहती, वह शंकर को पहचान लेती है, रामस्वरूप उसे रोकने का संकेत देता है। तो यह आएगा आंसर कि वह शंकर को पहचान लेती है कि हॉस्टल वाला ये वही लड़का है जो लड़कियों को ताक झाँक करता रहता है।
अब है चरित्र चित्रण। चरित्र चित्रण में हम देखेंगे कि इसके जो पात्र है, जैसे कि रामस्वरूप है, उमा है, है ना, जो भी पात्र है उनका चरित्र कैसा था। रीढ़ की हड्डी हड्डी में पात्रों की संख्या सीमित है, जो एकांकी के अनुकूल है। अधिकांश पात्र सामान्य एवं मध्यम वर्गीय पृष्ठभूमि के हैं। आइए कुछ पात्रों की विशेषता को समझते हैं। रामस्वरूप। रामस्वरूप उमा के पति है। एक सामान्य पिता जो अपनी बेटी के विवाह के लिए चिंतित एवं प्रयासरत है। कई लड़के वाले आकर देख चुके हैं, पर विवाह तय नहीं हो सका है। अपने परेशानी के चलते वे कभी पत्नी को डांटते हैं तो कभी नौकर पर झल्लाते हैं। सरकारी कर्मचारी है तो अपने नौकर से घर का काम कराना भी खूब जानते हैं। वे भी मानते हैं कि लड़कियों का सुंदर होना जरूरी है, चाहे पाउडर लगाकर ही क्यों न सुंदर दिखे। वे पुराने ख्यालों के नहीं हैं, पर लड़के वालों के सामने यह सच नहीं बता पाते कि उनकी बेटी उच्च शिक्षित है और इसे छिपाते हैं। शादी किसी तरह हो जाए, इसलिए गोपाल प्रसाद की सभी बातों में हामी भरते हैं। राम स्वरूप मध्यम वर्गीय मानसिकता वाले सुविधाजीवी व्यक्ति है, जो मान्यताओं को अपने सुविधानुसार स्वीकारते हैं। कुंडली मिलाना विवाह के लिए आवश्यक है, इसे वे मानते हैं। तो जो भी मान्यताएं होती है वो उसको अपनी सुविधा के अनुसार मानते हैं और कुंडली मिलाना भी आवश्यक है, वे इसे भी मानते हैं। किंतु कुंडली न मिलने से विवाह में सामान्य समस्या न आए, इसके लिए वे तर्क देते हैं, ठाकुर जी के चरणों में रख दिया तो कुंडली मिली समझिए। तो इस तरह से मध्यम वर्गीय परिवार से है ये गोपाल प्रसाद। अब गोपाल प्रसाद का चरित्र कैसा है कि गोपाल प्रसाद जो है वो गोपाल प्रसाद शंकर के पिता है। बेटे का विवाह वे खुद तय करना चाहते हैं। महिलाओं की उच्च शिक्षा के घोर विरोधी है। वे मानते हैं कि महिलाओं की जगह केवल चौके चूल्हे तक ही नहीं होनी चाहिए। अगर महिलाएं भी पॉलिटिक्स पर बहस करने लगी कि तो, तो वो क्या मानते हैं कि महिलाओं की जगह केवल चूल्हे चौके तक ही होनी चाहिए। अगर महिलाएं भी पॉलिटिक्स पर बहस करने लगी तो अनर्थ हो जाएगा। वे यह भी मानते हैं कि पढ़ना लिखना और काबिल होना केवल मर्दों का ही काम है। गोपाल प्रसाद के अनुसार कुछ चीज़ों पर केवल पुरुषों का ही एकाधिकार है, शिक्षा उनमें से एक है। इसके लिए वे कई तर्क देते हैं। एक टिपिकल पिता है जिनके आगे उनका बेटा दबकर रहता है और यही बात भी बोल नहीं पाता और सही बात भी वो नहीं बोल पाता है। गोपाल प्रसाद मुंह के मीठे हैं किंतु नज़रों के तेज और चालाक है। विवाह उनके लिए एक बिजनेस है। वे वाचाल है, वाचाल यानी बोलने में थोड़ा चंटपना है, उसमें चालाक है। डींगे मारने की उन्हें आदत है। कॉलेज के दिनों में उनकी पढ़ने की सीटिंग बारह घंटे की होती है। क्लास से नहा कला कलसों से नहाते थे और खेल कूद आदि में आगे थे आदि। वे मानते हैं कि सुंदरता महिला का अनिवार्य गुण है, वे उसमें किसी भी कीमत पर होना ही चाहिए। दोहरी मानसिकता के व्यक्ति है व्यक्ति थे। वे बेटे के विवाह के लिए उमा को नाप तोल की दृष्टि से देखते हैं, वैसे जैसे वह कोई वस्तु हो।
उमा। उमा एकांकी की महत्वपूर्ण पात्र है। वह एक सामान्य लड़की है जो उच्च शिक्षित है। लड़के वाले उसे कई बार देख चुके हैं, लेकिन विवाह निश्चित नहीं हो पाया है। एक समान एक समान की तरह बार बार उसे लड़के वालों को दिखाया जाना बुरा लगता है, इसलिए देखने दिखाने में अब उसकी कोई रुचि नहीं है। लड़के वाले उसमें सभी गुणों की अपेक्षा करते हैं, सिलाई बुनाई, पेंटिंग और गाना आदि। वह बार बार महसूस करती है कि जैसे विवाह के बाजार में लड़के वाले खरीदार हो और लड़कियां कोई वस्तु जिनकी न कोई इच्छा है न कोई मोल। उमा का गोपाल प्रसाद से सीधे प्रश्न करना और जवाब देना उन्हें उनकी अपनी बेइज्जती लगती है। उमा आधुनिक स्त्री है जिसका अपना व्यक्तित्व है, अपने विचार है, रुचि अरुचि है और सच्ची बात कहने का साहस भी। बेबसी, पीड़ा, असमर्थता एवं आक्रोश उमा के चरित्र के कई आयाम हैं। ये उसके व्यक्तित्व को जीवंतता प्रदान करते हैं। पूरा कथानक उसी के इर्द गिर्द रचा गया है। उमा का गोपाल प्रसाद से प्रश्न करना उसके शिक्षित एवं स्वाभिमानी होने का लक्षण है। अगला है शंकर। अब शंकर का कैसा व्यक्तित्व है, देखो प्रश्न यहाँ से बनता है, किसी का भी चरित्र चित्रण पूछा जाएगा कि उमा का चरित्र चित्रण कैसा है या उमा के व्यक्तित्व में क्या गुण थे, तो इस तरह से यहाँ से प्रश्न बनते हैं। यह एकांकी का गौण पात्र है। यह एक सामान्य नौजवान है जो स्वास्थ्य और व्यक्तित्व दोनों में कमजोर है। पढ़ाई लिखाई में औसत से भी कम है, इसीलिए फेल होता है। पिता के आगे दबकर रहता है और आत्मविश्वास और स्वाभिमान की कमी है। पुरुष है इसलिए केवल तनकर बैठने को ही अपना गुण मानता है। हालांकि उसमें रीढ़ की हड्डी की ही नहीं, अर्थात दृढ़ता के साथ अपनी राय व्यक्त करने का साहस ही नहीं है। वह हर वक्त पिता की हाँ में हाँ मिलाता है। पिता ही उनके लिए सब कुछ तय करते हैं। लड़कियों के हॉस्टल में ताक झाँक के प्रसंग में शंकर की चरित्रिक कमजोरी का पता चलता है। अन्य पात्रों में प्रेमा और रतन है। प्रेमा उमा की माँ है जो मानती है कि ज़्यादा पढ़ना लिखने से दिमाग बिगड़ जाता है। केवल स्त्री सुबोधिनी पढ़ना ही लड़कियों के लिए पर्याप्त है। वह भी स्वीकारता स्वीकार करती है कि सुंदरता स्त्री का अनिवार्य गुण है, प्राकृतिक न हो तो बनावटी ही सही। रतन नौकर है जो बात बेबात मालिक की डांट सुनना सुनता रहता है। वह एकांकी में सिर्फ आरंभ और अंत में ही दिखाई देता है। अब है संवाद योजना। एकांकी में संवाद, संवाद यानी होते हैं डायलॉग। एकांकी में संवाद अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। इनके माध्यम से एक और कथा का विकास होता है तो दूसरी ओर पात्रों के चरित्र पर प्रकाश पड़ता है। उनका आपसी संबंध भी संवादों के माध्यम से खुलता है। एकांकी में गत्यात्मक भाषा का प्रयोग किया गया है, इसलिए वर्णन और विवरण की जरूरत नहीं होती। ये अभिनय और दृश्यों से परिपूर्ण होती है। रीढ़ की हड्डी एकांकी के संवाद संवाद छोटे, प्रभावपूर्ण और पात्रानुकूल है। एकांकी में हमारा पहला परिचय रतन और रामस्वरूप से होता है। रामस्वरूप रतन को डांटते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं। वह पत्नी प्रेमा को झिझक झिड़की देते हैं, लेकिन गोपाल प्रसाद की हाँ में हाँ भी मिलाते हैं। गोपाल प्रसाद फितरती आदमी है, ढींगे हाँकते हैं। चार पैसे की ढेर सी मलाई आती थी। एक बार कुर्सी पर बैठे तो बारह घंटे की सीटिंग हो गई। विवाह उसके लिए बिजनेस है।
सबसे प्रभावशाली संवाद उमा के हैं, जो उसकी मनस्थिति को स्पष्ट करते हैं। क्या जवाब दूँ बाबूजी, जब कुर्सी मेज बिकती है तो दुकानदार कुर्सी मेज से नहीं पूछता। क्या लड़कियों के लिए दिल नहीं होते? कसाई अच्छी तरह देखभाल कर खरीदते हैं। आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं? संवादों में आवश्यक विराम चिन्हों का प्रयोग किया गया है, जिनसे उनकी प्रभावकता बढ़ गई है। इस प्रकार के प्रयोग से अर्थ में भी नयापन आया है। जी वह तो या जी वह तो, इन दो शब्दों के बीच के अंतराल के साथ ही पात्र की मानसिक दशा का भी उद्घाटन होता है। हाँ, कुछ गाना बजाना सीखा है, जैसे बोलने के साथ ही कुछ सोचना भी सोचा भी जा रहा है। एकांकी के अंत में उमा पूछती है, जी हाँ जाइए, जरूर चले जाइए, लेकिन घर जाकर यह जरा यह पता लगाइएगा कि आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं। यानी बैकबोन, बैकबोन, बैकबोन शब्द का दो बार प्रयोग उमा के आवेश को दिखाता है और साथ ही वह बैकबोन पर बल देना चाहती है। यही एकांकी की केंद्रीय विवेचना संवेदना भी है। प्रश्न है, क्या लड़कियों का दिल नहीं होता? ये वाक्य किसने कहा था? ये वाक्य किसने कहा था? उमा ने कहा था। हमने पढ़ा है, कहानी भी हमने, ये एकांकी भी हमने पढ़ी है, तो इसने उमा ने कहा था। अगला प्रश्न है, अच्छा तो साहब फिर बिजनेस की बातचीत हो जाए। इससे पता चलता है कि रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद व्यापार करना चाहते थे। गोपाल प्रसाद की नज़र में विवाह भी बिजनेस है। शंकर और उमा का विवाह बिजनेस है। उमा बिजनेस करना चाहती थी। तो इसका आंसर आएगा गोपाल प्रसाद की नज़र में विवाह भी बिजनेस है। अगला प्रश्न है, झुकी झुकी कमर उसकी खासियत है। इसके बारे में क्या कहा गया है कि झुकी कमर उसकी इनकी खासियत है। किसके बारे में कहा गया है? तो झुकी कमर किसकी थी? शंकर की थी। ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों में से सही के आगे सही और गलत के आगे गलत का निशान या चिन्ह अंकित कीजिए। शंकर हॉस्टल में ताक झाँक करते पकड़ा गया, इसलिए उसने उमा विवाह नहीं करना चाहती थी, तो ये वाक्य भी सही है। प्रेमा को गाना बजाने में चिढ़ थी, तो ये वाक्य गलत है। गोपाल प्रसाद की आंखों में चतुराई टपकती है, तो ये वाक्य सही है। अधिक पढ़ी लिखी लड़की गीत संगीत में कमजोर होती है, तो ये वाक्य गलत है। पढ़ना लिखना और काबिल होना केवल मर्दों का काम है, तो ये वाक्य भी गलत है। दुनिया की बहुत सारी बातें नियमों केवल मर्दों के लिए है, तो ये वाक्य भी गलत है। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये इनके क्वेश्चन दिए गए। अब है उद्देश्य कि इस कहाँ इस एकांकी को लिखने के पीछे क्या उद्देश्य है। ये एकांकी वैवाहिक संबंधों में व्याप्त कुरीति की ओर संकेत करती है। इसके अंतर्गत विवाह में स्त्रियों के महत्व प्रदान न करना और पुरुष प्रधान समाज का वर्चस्व शामिल है। समाज की इस मानसिकता में बदलाव लाकर स्त्रियों के प्रति संवेदनशील बनना इस एकांकी का मुख्य उद्देश्य है। विभिन्न पात्रों के संवादों के माध्यम से विसंगति को उभारा गया है। उमा के माध्यम से एकांकी ने स्त्री के आक्रोश को भी अभिव्यक्त किया है और अपने अधिकारों के प्रति सजग दिखाया है। वह कहती है, क्या लड़कियों के दिल नहीं होते? क्या उनके चोट नहीं लगती? क्या बेबस भेड़ बकरियां हैं?
जिन्हें कसाई अच्छी तरह देखभाल कर। अगला है देशकाल और वातावरण। परिवेश, देशकाल एवं वातावरण एकांकी एवं नाटक के अभिन्न अंग है। एकांकी या नाटक की आलोचना में इसे संकलन त्रयी भी कहा गया है। इसका मतलब यह है कि किसी भी एकांकी नाटक का एक देश होता है अर्थात स्थान होता है। देश का मतलब यहाँ पर स्थान से है। एक कालखंड होता है अर्थात समय और उनके अनुसार एक कार्य होता है। उदाहरण के लिए यदि कोई नाटक राजतंत्र के वातावरण से संबंधित होगा तो उसके परिवेश में राज दरबार, महल, युद्ध आदि दिखाया, दिखाना आवश्यक होगा। रामलीला के प्रदर्शन में आपने देखा होगा कि पर्दों पर राज दरबार, जंगल आदि के दृश्य अंकित होते हैं। इससे दर्शकों को प्रतीत यानी कि प्रतीत यानी कि मानने स्वीकारने में सुविधा होती है कि ये दृश्य भी जंगल का है, ये राजमहल का है। इस एकांकी का आरंभ मामूली ढंग से सजे हुए एक कमरे से होता है। ये कमरा परिवार की सामाजिक हैसियत और आर्थिक स्थिति की ओर भी संकेत करता है, जहाँ लड़की को देखने के लिए लड़के वाले आने वाले हैं, इसलिए तैयारी हो रही है। रामस्वरूप और प्रेमा दोनों तनाव में हैं कि सब कुछ ठीक से निपट जाए तो उमा का विवाह निश्चित हो जाए। कमरे की सीटिंग बदली जा रही है, नाश्ते की व्यवस्था हो रही है और उमा को इस बीच तैयारी तैयार होकर आने के लिए कहा जाता है। एकांकी का देश यानी स्थान भारत का कोई भी नगर कस्बा हो सकता है। काल यानी समय आधुनिक युग का चौथा पांचवा दशक जिसमें आधुनिक शिक्षा व्यवस्था है, टोस्ट है, बालूशाही नाम की मिठाई है और टेस्ट भी है। कमरे में पेंटिंग है, फोटो है और हारमोनियम भी है। अब इस एकांकी की भाषा शैली कैसी है कि एकांकी की भाषा सरल और प्रभावात्मक है, भाषा पात्रानुकूल है और पात्र के अनुसार इसकी भाषा का चयन किया गया है और भाषा में व्यंग्य, कटाक्ष, तीखापन और पैनापन है। एकांकी में मुहावरों और लोकोक्तियों का सार्थक प्रयोग हुआ है। इससे अर्थ की संप्रेषणीयता एवं भाषा के सौंदर्य एवं प्रभाव में अभिवृद्धि हुई है। कुछ उदाहरण इस प्रकार है: बाप शेर है तो लड़का सवा शेर, कानों में भनक पड़ना इत्यादि। शीर्षक बैकबोन रीढ़ की हड्डी को कहते हैं जो शरीर को सीधा रखता है। इस एकांकी में इसका प्रतीकात्मक प्रयोग ये स्वाभिमान, चारित्रिक गुण और शारीरिक सुंदरता का प्रतीक है। संकलन में इन गुणों का भाव है। यह शीर्षक इसी की ओर संकेत करता है, इसलिए सार्थक और उपयुक्त है। रंगमंचीय एकांकी अभिनय की विधा है, इसलिए इस एकांकी में भी रंगमंच की की सभी विशेषताएं हैं, जैसे स्पष्ट निर्देश, छोटे छोटे संवाद, एक के बाद दूसरा दृश्य, प्रभावी भाषा एवं रोचक उत्तर प्रत्युत्तर, कटाक्ष, व्यंग्य आदि। अतः रंगमंच की दृष्टि से भी ये एक सफल एकांकी है। तो इस तरह से इसके बारे में बताया गया है। तो ये आपका पाठ होता है कंप्लीट, ठीक है। ये आपके पाठागत प्रश्न दे रखे हैं और ये है आपके जगदीशचंद्र माथुर जिन्होंने ये एकांकी लिखी है। तो उम्मीद है कि चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।